देखिए, काफ़ी सारे जो स्टूडेंट है या फिर अभ्यर्थी है फॉर्म को फिल करते हैं, किसी प्रकार की कोई सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं और फॉर्म को फिल करते हैं, या फिर मान लीजिए आप किसी भी संस्थान में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप कई बार देखते हैं कि आपसे जो है EWS certificate का जो है डिमांड की जाती है। ऐसे में काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं होता है कि EWS certificate क्या होता है, EWS certificate से हमें क्या लाभ होते हैं, EWS certificate जो है किनका बनता है, EWS certificate बनाने के लिए आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट होते हैं और EWS certificate जो है बिहार में आप ऑनलाइन कैसे बना सकते हैं। आज की इस वीडियो में जो है सभी चीज़ों को हम क्लियर करके बताएंगे, जिसके माध्यम से आपको पता लगेगा कि आखिर ews certificate kya hai और इसको किस तरह से आप बड़ी आसानी से बनवा सकते हैं और क्या लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा, सभी चीज़ों को कवर किया जाएगा कि किस तरह से अप्लाई करना है, अप्लाई करने के बाद अप्रूवल कैसे मिलता है और आखिर ये सर्टिफिकेट होता क्या है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किए हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
देखिए, सबसे पहले अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में easy to net dot com search करना है। फर्स्ट में आपको जो easy to net dot com का website मिलेगा, इसको यहाँ से ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन करेंगे तो आपके सामने जो है easy to net dot com का जो ऑफिशियल website है इस तरह से देखने को मिलेगा। यहाँ पे आने के बाद देखिए, हम आपको हमेशा सलाह देते हैं कि किसी प्रकार की कोई भी आपको लिंक चाहिए तो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे सर्च करना है EWS, ठीक है, बस इतना ही सर्च करेंगे और देखेंगे तो आपको जो है EWS certificate का जो लिंक है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। हालांकि इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने प्रोवाइड करवा दिया है, जहाँ से क्लिक करके आ सकते हैं। अब इसको यहाँ पे ओपन कर लेंगे तो आपको जो है इसके संबंधित जो है सभी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। सबसे पहले आपको समझना है कि EWS certificate क्या होता है। देखिए, ये जो है एक तरह का रिजर्वेशन का जो है लाभ देने के लिए सर्टिफिकेट है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो भी सामान्य वर्ग से आते हैं, यानी कि जनरल कैटेगरी से आते हैं, उनको जो है किसी प्रकार का कोई भी रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलता है, आरक्षण का लाभ नहीं मिलता है। तो उसमें क्या होता है कि सामान्य वर्ग में भी बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि बहुत ही आर्थिक रूप से कमज़ोर होते हैं, मतलब कि गरीब टाइप के लोग होते हैं। हम बताएंगे कि उनके पास क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। तो उनका जो है EWS certificate बनता है, जिसके माध्यम से सरकारी नौकरी में या फिर किसी प्रकार का वो किसी कॉलेज में एडमिशन, संस्थान में एडमिशन ले रहे हैं तो उसमें जो उनको दस परसेंट तक का जो है छूट यहाँ पे दी जाती है, ठीक है। तो एक बहुत बढ़िया सर्टिफिकेट है, ओनली जो है सामान्य वर्ग के जो लोग हैं उनका ही बनता है और किसी कैटेगरी को जो है EWS certificate जारू जारू जारी नहीं किया जाता है, ठीक है। और इसको आप देखेंगे तो पूरे जो है रा, राज्य में ही नहीं बल्कि पूरे जो है देश में इसको लागू किया जाता है। हम बिहार की बात कर रहे हैं कि आप बिहार में कैसे बना सकते हैं। अगर आप किसी अलग राज्य से आते हैं तो वहाँ का भी आप सर्च कर सकते हैं और बना सकते हैं कि वहाँ पे किस तरह से EWS certificate बनता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, मिलने वाले की लाभ की हम बात करें तो शिक्षा, रोजगार, किसी प्रकार की जो आरक्षित सीट है उसमें आपको मिल जाएगा, आर्थिक सहायता भी इससे मिल जाएगा। उसके बाद बनाने के लिए जो आपका पात्रता है उसके बारे में जानकारी दी गई है। देखिए, सबसे पहले तो सामान्य वर्ग से जो है आप आते हैं तो बना सकते हैं।
और आपको बता दें कि देखिए जो आपका पारिवारिक आय है आठ लाख रुपए प्रति वर्ष से कम होना चाहिए। मतलब कि जैसे कि मान लीजिए आपके घर में जो भी आय का स्रोत है टोटल परिवार का, जैसे कृषि से, निजी नौकरी से, व्यवसाय से, वेतन से, वो जो है सब मिलाकर आपका जो पारिवारिक वार्षिक आय होना चाहिए आठ लाख से आठ लाख रुपए से कम होना चाहिए। ज़्यादा होगा तो आप ई डब्ल्यू ई डब्ल्यू एस के अंदर नहीं आएंगे, इन बात को ध्यान रखिएगा। खेत के रिगार्डिंग बोला गया है कि आपके पास जो है पाँच एकड़ या फिर उससे अधिक क्षेत्र की भूमि, कृषि भूमि नहीं होनी चाहिए, इन बात को ध्यान रखिएगा। यदि परिवार या फिर उसके परिवार के पास कोई कृषि भूमि है जो कि ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र अक्षर लाभ प्राप्त करने के लिए यह पाँच एकड़ क्षेत्र में ही होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके साथ ही साथ आपके परिवार के पास आवासीय जो फ्लैट है वो जो है एक हज़ार वर्ग फुट क्षेत्र में होना चाहिए, उससे ज़्यादा होगा तो आप इसका लाभ नहीं ले सकते हैं। इसके साथ ही साथ नगर पालिका में है तो सौ गज के लगभग जो है होना चाहिए, ये बात यहाँ पे बोला गया है। तो आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, आपको कहीं ना कहीं समझ में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे दस्तावेज की रिगार्डिंग भी जानकारी दी गई है, तो दस्तावेज में आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड या फिर वोटर आईडी कार्ड किसी कोई एक लगा सकते हैं। स्वयं घोषित प्रमाण पत्र देना होगा, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, एक फ़ोटो भी लग सकता है जो कि सेल्फ स्टेटेड लगेगा, और भी कोई डॉक्यूमेंट्स हम आपको आगे बता देंगे, ठीक है। अब कैसे आवेदन करना है तो बड़ी आसानी से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको जो है यहाँ पे ऑफिशियल website का लिंक मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है या फिर आप यहाँ भी क्लिक कर सकते हैं फॉर ऑनलाइन अप्लाई। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है बिहार का जो सर्विस प्लस का website है आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक आपको सामान्य प्रशासन विभाग का जो है ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आय और संपत्ति प्रमाण पत्र का निर्गमन का जो है बटन मिलेगा, ठीक है। तो यहीं पे आपको क्लिक करना है। तो इसमें जो है तीन स्तर होता है, अंचल स्तर होता है, अनुमंडल स्तर होता है और जिला स्तर होता है। तो सबसे पहले जो है अंचल स्तर पे आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने जो है फॉर्म खुल जाएगा। अब इस फॉर्म को आपको भरना होगा। सबसे पहले तो आपका जो प्रमाण पत्र का भाषा है वो किस में रखना चाहते हैं, हिंदी इंग्लिश में या फिर अंग्रेजी में, ठीक है। तो इसको आप देख लीजिएगा, हिंदी इंग्लिश में ही रहने दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे अपना जो है लिंग बताना है कि आप पुरुष हैं कि महिला हैं, उसको बता दीजिएगा। फिर कोई अभिवादन देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो इसको छोड़ सकते हैं। यहाँ पे जो भी एप्लीकेंट है जिनके नाम से आप ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट बना रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए आपका कोई सरकारी नौकरी में देना है या फिर किसी संस्थान में एडमिशन के लिए देना है, तो आप अपने नाम से बनाएंगे, यहाँ पे नाम लिखेंगे। जैसे ही मान लीजिए आप यहाँ पे नाम लिखेंगे, हम आपको दिखाना चाहेंगे, देखिए यहाँ पे आप नाम लिखेंगे और इस तरह से स्पेस दबाएंगे तो आपका जो नाम है जिस तरह से आप लिखेंगे उस तरह से हिंदी में यहाँ पे टाइप हो जाएगा। अगर किसी प्रकार का यहाँ पे कोई हिंदी में गड़बड़ हो रहा है तो आप जो है गूगल जो टूल है उसकी मदद से इसको सही कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे गलत है तो मैं इसको इस तरह से सही कर लूँगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपको बतानी होगी कैलेंडर के माध्यम से कि आपका जो है डेट ऑफ बर्थ क्या है, ठीक है। इसमें कोई डेट का वो नहीं रहता है। यहाँ पे आधार नंबर अगर आपके पास है तो दे दीजिएगा, नहीं है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं, ऑप्शनल है। उसके बाद यहाँ पे स्टेट आपको बताने हैं कि आप कौन से स्टेट से आते हैं। फिर यहाँ पे अपना जो है जिला को बतानी है।
फिर अपना यहाँ पे अनुमंडल और उसके बाद प्रखंड, ठीक है। उसके बाद आपको बताना है कि आप ग्राम पंचायत से आते हैं कि नगर निगम से आते हैं कि नगर परिषद से आते हैं कि नगर पंचायत से आते हैं। तो मैं ग्राम पंचायत से आता हूँ तो ग्राम पंचायत यहाँ पे टिक करूँगा। फिर यहाँ पे वार्ड संख्या लिखूंगा कि मेरा वार्ड संख्या कितना है, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो ग्राम पंचायत यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे कि आपका ग्राम पंचायत कहाँ पड़ता है। फिर आपका जो ग्राम मोहल्ला है उसको लिखना है, अपना डाकघर यहाँ पे लिखना है, यहाँ पे जो पुलिस स्टेशन है उसको बतानी है। फिर अपना पिन कोड डालेंगे। यहाँ पे अगर आपका होल्डिंग नंबर और सर्किल नंबर है तो डाल सकते हैं, नहीं है तो मैंडेटरी नहीं है, उसको छोड़ सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो है एक ऑप्शन आपको मिलेगा कि केंद्र हेतु अधिसूचित अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी एवं बिहार हेतु अधिसूचित अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग तथा अत्यंत पिछड़ा वर्ग की सूची में सूचीबद्ध नहीं है। तो बेसिकली जो सामान्य होते हैं इसमें सूचीबद्ध नहीं होते हैं, तो इसको ही आपको टिक करना है। उसके बाद यहाँ पे अपना जो जाति है बताना है कि आप कौन से जाति से हैं, ब्राह्मण है, राजपूत है, भूमिहार है, कायस्थ है, सैयद है, शेख है, पठान है, या फिर और भी यहाँ पे दिया गया है। तो जो भी आप जाति है उस जाति को बताएंगे यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि ये जो है जनरल के लिए होता है। इसमें जो भी अत्यंत पिछड़ा वर्ग होते हैं, पिछड़ा वर्ग होते हैं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति जो है फॉर्म को फिल नहीं कर पाते हैं, केवल ये जो है सामान्य वर्ग के लिए होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फादर का नाम लिखना है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे हिंदी में टाइप हो जाएगा। फिर यहाँ पे मदर का नाम लिखना है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे हिंदी में टाइप हो जाएगा। फिर अगर महिला का फॉर्म फिल कर रहे हैं तो यहाँ पे उसके हस्बैंड का या फिर वाइफ का चाहे तो अपने फॉर्म नाम डाल सकते हैं, यहाँ पे ऑटोमेटिकली हिंदी पे हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो है मोबाइल नंबर और आपको जो है ईमेल आईडी यहाँ पे डाल देना है, और मोबाइल नंबर ईमेल आईडी डाल दीजिएगा इस तरह से कि कोई भी कम्युनिकेशन किया जाएगा तो इसी के माध्यम से होगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो कुल पारिवारिक आय है आपको यहाँ पे बताना होगा कि आपका जो है पारिवारिक आय कितना है। आठ लाख से कम होगा तो आप जो है इसके अंतर्गत आएंगे, आठ लाख से ज़्यादा होगा तो आप इसके अंतर्गत नहीं आएंगे, आपको कोई भी लाभ प्राप्त नहीं होगा। उसके बाद आवेदक का जो फोटो है वो आपको अपलोड करना होगा। ध्यान रखिएगा जो भी आवेदक का फोटो अपलोड करेंगे उस पर जो है सिग्नेचर होना चाहिए, क्रॉस सिग्नेचर होना चाहिए। फोटो पे सिग्नेचर करके ही आपको अपलोड करना है, क्योंकि यहाँ पे सेल्फ अटेस्टेड मांगा गया है, ठीक है। तो फोटो यहाँ से चूज कर लेंगे, जहाँ भी आपका फोटो होगा उसके माध्यम से आप फोटो को यहाँ पे अपलोड कर देंगे, ठीक है। इस तरह से फोटो अपलोड हो जाएगा। अब नीचे आएंगे तो आपको जो है घोषणा करना होगा कि मैं इस जगह का हूँ, इस तरह से हूँ, ठीक है। और नीचे आकर यहाँ पे आपको सारी देखिए यहाँ पे जानकारी यहाँ पे घोषणा लेना पड़ता है कि मैं घोषणा करता हूँ कि सभी परिसंपत्तियों को जोड़ने के पश्चात निम्नलिखित में से किसी भी सीमा के अधिक नहीं है, जैसे कि पाँच एकड़ कृषि योग्य भूमि अथवा उसके ऊपर हमारे पास नहीं है, एक हज़ार वर्ग फीट अथवा उससे अधिक क्षेत्रफल का हमारे पास आवासीय फ्लैट नहीं है, नगरपालिका के अंतर्गत सौ वर्ग सौ वर्ग गज अथवा उससे अधिक का आवासीय भूखंड नहीं है, नगरपालिका के इतर दो सौ वर्ग गज अथवा इससे अधिक वह आवासीय भूखंड नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ आपको देखना होगा, अगर इस तरह का इसके ऊपर अगर आपका है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है, इसके नीचे ही रहना चाहिए या फिर इतना तक रहना चाहिए जैसे कि यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो आप इसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे। आपको यहाँ पे एग्री करना है, ध्यान से एग्री करिएगा, इन चीज़ों को बाद में वेरिफिकेशन भी किया जा सकता है। उसके बाद यहाँ पे जो है कैप्चा को फिल करेंगे और यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे।
देखिए, जैसे ही आप आगे फॉर्म को सबमिट करेंगे तो आपने जो भी जानकारी भरा हुआ है उस जानकारी को यहाँ पे दिखाया जाएगा, जिसको एक बार आप चेक कर लीजिएगा। ऊपर भी जाकर आप चेक कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, अटैच एनेक्सियर का जो बटन मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्या करना है कि आपको जो है एक डॉक्यूमेंट आपको देना होगा। अब डॉक्यूमेंट क्या देना होगा अभी आपको हम दिखा रहे हैं। अब यहाँ पे जो है आपको डॉक्यूमेंट देना है। डॉक्यूमेंट में आपको जो है सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। कोई आप एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे दे सकते हैं, जैसे कि आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र, MNREGA job card, driving licence, PAN card, passport, जो भी आपके पास है उसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे उसको अपलोड कर देंगे इस तरह से, ठीक है। और उसके बाद सेव एनेक्सियर के बटन पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो डॉक्यूमेंट है यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको जो है जो भी आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किया हुआ है उसको आप यहाँ पे व्यू कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आपने जो है सही डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है कि नहीं। उसके बाद लास्ट में जो है फॉर्म को सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। देखिए, जैसे ही आप फाइनल सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन है यहाँ पे फाइनल सबमिट हो जाएगा और आपको जो है एक रिसीविंग मिल जाएगा, जिसमें बताया जाएगा कि आपका जो सेवा प्रदान करने की तिथि है इक्कीस दिन का है, मतलब कि इक्कीस दिन के अंदर ही आपका जो सर्टिफिकेट है आपको बनाकर प्रोवाइड किया जाएगा। तो इतना जो है आपको वेट करना होगा, इक्कीस दिन के अंदर ही आपका सर्टिफिकेट जो है इशू किया जाता है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग की जो लाभार्थी स्वयं घोषणा पत्र है आपको देखना हो, then, यहाँ पे देखने को मिलेगा। जो भी आपने घोषणा लिया हुआ है कि आप जो है राजपूत जाति से संबंध रखते हैं, आपका पारिवारिक आय इतना है, ठीक है। और साथ ही साथ नीचे आप देखेंगे तो ये भी बताया गया है कि आपके पास जो है पाँच एकड़ से कृषि जो योग्य भूमि अथवा उसके ऊपर नहीं है, एक हज़ार वर्ग फीट से आपके पास जो है क्षेत्र क्षेत्रफल का जो आवासीय फ्लैट है नहीं, फ्लैट नहीं है। अगर आपका नगर पालिका क्षेत्र से आते हैं तो सौ वर्ग गज अथवा उससे अधिक का आवासीय जो है भूखंड नहीं है। और नगर पालिका के इतर से आते हैं तो दो सौ वर्ग गज अथवा इससे अधिक का आवासीय भूखंड आपके पास नहीं है, ठीक है। तो इसको आपको प्रिंट करना है। प्रिंट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि आप सिग्नेचर करेंगे और सिग्नेचर करने के बाद आपके जो भी हल्का कर्मचारी होते हैं उनसे एक बार ज़रूर इसको सत्यापित कराकर अपने आरटीपीएस काउंटर पर जमा करवा देंगे, चूँकि आपका जो है जल्द से जल्द सर्टिफिकेट यहाँ पे मिल जाए, ठीक है। तो इस तरह से सर्टिफिकेट को आपको फिल आउट करना है और भरना है और इसमें जो है सारी जानकारी आपको दी गई होती है, जिसके माध्यम से आप जो अपना सर्टिफिकेट को एक बार सत्यापित कराएंगे और ले आकर आरटीपीएस काउंटर पर जमा कर देंगे तो आपका जल्दी सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अन्यथा आपको जो है इक्कीस दिन का वेट करना होगा, उसके अंदर ही इस पर निर्णय लिया जाएगा और आपका जो सर्टिफिकेट अप्रूवल होने के बाद आप इसे बड़ी आसानी से ऑनलाइन ही डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आएंगे और आपको जो सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का बटन मिलेगा, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आवेदन की स्थिति पर क्लिक करके अपना जो भी सर्टिफिकेट नंबर आपको मिला होगा, जैसे कि रिसिप्ट नंबर यहाँ पे देख सकते हैं, आवेदन संख्या, इसके माध्यम से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, और अपना सर्टिफिकेट जो है प्रिंट आउट ले सकते हैं।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको प्रोवाइड करवा दिया कि ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट क्या होता है, किस तरह से बना सकते हैं, कौन-कौन से दस्तावेज लगते हैं और किस तरह से आपको अप्रूवल मिलता है। फिर भी आपके मन में किसी प्रकार का कोई सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें नीचे कमेंट्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, जहां तक मेरी नॉलेज होगी आपको बताने की कोशिश की जाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।